हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल आशु जी के ट्रिक्स में। मैं उषा शर्मा आज आपको सिन्धु घाटी सभ्यता के तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन कराऊंगी। और जो ये प्रश्न है यह रीट एग्ज़ाम, पटवार और राजस्थान पुलिस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहे। तो शुरू करते हैं इसका पहला क्वेश्चन। वह स्थल जहाँ से दुर्ग के अवशेष प्राप्त नहीं हुए हैं, तो सिन्धु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल है जहाँ से दुर्ग के अवशेष प्राप्त नहीं हुए हैं और वह भी एकमात्र स्थल है? तो इसके ऑप्शन है लोथल, चन्नूदड़ो, कालीबंगा या मोहनजोदड़ो। तो कौन सा स्थल है जहाँ से दुर्ग के अवशेष प्राप्त नहीं हुए हैं? तो इसका राइट आंसर है चन्नूदड़ो। अब ये चन्नूदड़ो कहाँ पर है? यह पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है और किसके समीप है? सरकंड के समीप। अब जो मोहनजोदड़ो है यह कहाँ पर है? अब आपको जो चन्नूदड़ो दिख रहा है, मोहनजोदड़ो दिख रहा है, दोनों में दड़ो शब्द सेम दिख रहा है। तो जो दोनों शब्द है या दोनों जो स्थल है यह कहाँ पर है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत में। अब लोथल देखते हैं, लोथल कहाँ पे है? लोथल है गुजरात के धोलवी तालुका गांव में और किस नदी के किनारे है? भोगवा नदी के किनारे। अब इसका अगला प्रश्न है, वह एकमात्र पूरा स्थल जहां से वर्गाकार तथा एल आकार की ईंटें मिली है। तो कौन सा स्थल है जहां से वर्गाकार और एल आकार की ईंटें मिली है? इसके ऑप्शन है हड़प्पा, बनावली, मोहनजोदड़ो या चन्नूदड़ो। तो इसका राइट आंसर है चन्नूदड़ो। अब देखो जो चन्नूदड़ो है यहाँ से दुर्ग के तो अवशेष प्राप्त नहीं हुए हैं, लेकिन वर्गाकार और एल आकार की ईंटें जरूर मिली है। अब है हड़प्पा। अब ये हड़प्पा कहाँ पर है? यह पाकिस्तान के जो पुराना मोंटगोमरी जिला है इसमें स्थित है और जो ये मोंटगोमरी जिला है इसे वर्तमान में शाहीवाल के नाम से जाना जाता है। और किस नदी के किनारे है? रावी नदी के किनारे। अब है बनावली। बनावली कहाँ पर है? हरियाणा के हिसार जिले में। अब है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो कहाँ पर है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत में लरकाना जिले में।
अब इसका अगला प्रश्न है, इसका उत्तर आपको कमेंट में देना है। गुजराती भाषा में लोथ का क्या अर्थ है? तो जो लोथल है, लोथल स्थल है, इसमें जो ये लोथ शब्द है इसका गुजराती भाषा में क्या अर्थ है, आप हमें कमेंट कीजिए। इसके ऑप्शन है मुर्दों का नगर, शमशान घाट, मुर्दों का शहर या इनमें से कोई नहीं। तो जो गुजराती भाषा में लोथ का अर्थ है क्या है? मुर्दों का नगर। इसका अगला प्रश्न है, लघु हड़प्पा व लघु मोहनजोदड़ो के नाम से किस स्थल को जाना जाता है? तो जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो तो स्थल है, लेकिन दूसरा कौन सा स्थल है जिसे लघु हड़प्पा व लघु मोहनजोदड़ो के नाम से जाना जाता है? आप कमेंट कीजिए। इसके ऑप्शन है लोथल को, कालीबंगा को, बनावली को या मोहनजोदड़ो को। तो इसका राइट आंसर क्या है? लोथल को। अब ये लघु हड़प्पा व लघु मोहनजोदड़ो के नाम से इसे क्यों जाना जाता है कि जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो स्थल है इसकी अधिकांश विशेषताएं लोथल शहर में देखने को मिलती है। अगला प्रश्न है, लोथल की खोज किसने की थी? तो आप बताइए लोथल की खोज किसने की थी? एस आर राव ने, टी पी वर्मा ने, जॉन मार्शल ने या दयाराम साहनी ने? तो लोथल की खोज किसने की थी? एस आर राव ने। अब जो एस आर राव है इनका पूरा नाम क्या है? सीनियर रंगनाथ राव। और जो दयाराम साहनी है इन्होंने किसकी खोज की थी? हड़प्पा की। किसके निर्देशन में? जॉन मार्शल के निर्देशन में। और कब की थी? उन्नीस सौ बीस इक्कीस में। अगला प्रश्न है, लोथल की खोज किस वर्ष की गई? जो लोथल शहर है इसकी खोज किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ तिरपन चौवन में, उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ पैंसठ में या उन्नीस सौ पैंतालीस में? तो लोथल की खोज कब की गई थी? उन्नीस सौ तिरपन चौवन में। अभी देखा किसके द्वारा की गई थी? एस आर राव, और जिनका पूरा नाम क्या है? सीनियर रंगनाथ राव। अगला प्रश्न है, लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? जो लोथल शहर है यह किस नदी के किनारे स्थित है? रावी नदी के, परवरा नदी के, भोगवा नदी के या घग्गर नदी के? तो इसका सही आंसर क्या है? भोगवा नदी के। और जो ये भोगवा नदी है इसे भोगना नदी के नाम से भी जाना जाता है। और ये किसकी सहायक नदी है? साबरमती नदी की सहायक नदी है। अब जो रावी नदी है इसके किनारे कौन सा शहर है? हड़प्पा।
और जो परवरा नदी है इसके किनारे दैमाबाद। और जो ये दैमाबाद है ये सिन्धु घाटी सभ्यता का दक्षिणी स्थल माना जाता है, जो कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। अब है घग्गर नदी। घग्गर नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है? कालीबंगा। और ये कालीबंगा कहाँ पर है? राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में। अगला प्रश्न है, लोथल नगर कहाँ स्थित है? गुजरात में, राजस्थान में, पंजाब में, हरियाणा में। तो जो लोथल नगर है यह कहाँ पर स्थित है? आप कमेंट कीजिए, हम भी देखते हैं आपको कितना आता है, जल्दी बताइए। तो लोथल नगर कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर क्या है? गुजरात में। अब ये गुजरात में किस जगह है? तो एक गांव है सरगावाला, इसके समीप भी एक गांव है धोलवी तालुका। तो यह धोलवी तालुका गांव में इसके पास में स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस स्थल से बंदरगाह के अवशेष मिले हैं? तो बंदरगाह के अवशेष किस स्थल से मिले हैं बताइए आप? हड़प्पा से, लोथल से, मोहनजोदड़ो से या चन्नूदड़ो से? तो बंदरगाह के अवशेष मिले हैं लोथल से। अब प्रश्न है कि जो सिन्धु घाटी सभ्यता थी इसमें बंदरगाहों के अवशेष किस किस स्थल से मिले हैं? तो किस किस स्थल से मिले हैं? बालाकोट से, सुतका गेंडोर से और अलादीनों से। तो चार स्थल है जहाँ से बंदरगाह के अवशेष मिले हैं। अब प्रश्न है कि लोथल कहाँ पर है? गुजरात में। तो एकमात्र जो बंदरगाह स्थल मिला है भारत में वह कौन सा है? लोथल। और जो ये तीन शहर हैं बालाकोट, सुतका गेंडोर और अलादीनो, यह कहाँ पर है? पाकिस्तान में। अगला प्रश्न है, मार्शल ने प्राचीन काल का सबसे बड़ा आश्रय स्थल किसे माना है? जो मार्शल थे इन्होंने प्राचीन काल का सबसे बड़ा आश्रय स्थल किसको माना है? इसके ऑप्शन है मोहनजोदड़ो को, कालीबंगा को, हड़प्पा को या लोथल को। तो मार्शल ने सबसे बड़ा आश्रय स्थल किसे माना है? लोथल को। अब प्रश्न है कि मार्शल ने तत्कालीन समय का सबसे बड़ा निर्माण स्थल किसे माना है? यह तो था कि सबसे बड़ा आश्रय स्थल किसे माना है, तो इसका तो आंसर क्या हो गया? लोथल। अब प्रश्न है कि सबसे बड़ा निर्माण स्थल, यहाँ पे निर्माण स्थल की बात हो रही है, तो निर्माण स्थल किसे माना है?
बताइए आप, कमेंट कीजिए किसे माना है। तो इसका सही उत्तर क्या है? जो वृद्ध या उसे हम वृद्ध स्नानागार के नाम से भी बोलते हैं, तो जो वृद्ध स्नानागार है इसे मार्शल ने क्या माना है? प्राचीन काल का आश्चर्यजनक निर्माण स्थल। अब इसी जो ये वृद्ध स्नानागार है इसी को जो डी डी कोशाम्बी थे, डी डी कोशाम्बी, जो डी डी कोशाम्बी थे, इन्होंने जो वृद्ध स्नानागार था इसकी तुलना कालांतर में पुष्कर व कमलताल से की है। अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो के बाद किस स्थल को मुर्दों का शहर कहा जाता है? तो जो मोहनजोदड़ो है इसे मृतकों का टीला, माउंट ऑफ डेड, मुर्दों का शहर आदि नाम से जाना जाता है। तो मोहनजोदड़ो के बाद में कौन सा शहर है जिसे मुर्दों का जीवित शहर भी कहा जाता है? तो बताइए आप। इसके ऑप्शन है कालीबंगा को, बनावली को, लोथल को या हड़प्पा को। तो मोहनजोदड़ो के बाद में मुर्दों का शहर किसे जाना जाता है? लोथल को। क्योंकि अभी अभी हमने देखा कि जो लोथल में जो लोथ शब्द है इसका गुजराती भाषा में अर्थ क्या है? मुर्दों का नगर। तो जो मोहनजोदड़ो है इसके बाद में किस शहर को मुर्दों का जीवित शहर कहा जाता है? लोथल को। अगला प्रश्न है, सिन्धु घाटी सभ्यता का एकमात्र स्थल जहां मकानों के दरवाजे पिछली गली से ना खुलकर मुख्य सड़क की ओर खुलते हैं, तो वह कौन सा स्थान है? तो जो सिन्धु घाटी सभ्यता थी इसके एक स्थल को छोड़कर जितने भी स्थल मिले हैं उनके जो मकानों के दरवाजे हैं वह पिछली गली से ना खुलकर मुख्य सड़क की ओर नहीं खुलते थे। मतलब जो मकान थे वह किस ओर खुलते थे? पिछली गली की ओर। जो प्रेजेंट में देखते हैं हम मकान, उनके जो गेट है या उनके जो दरवाजे हैं वह किस ओर खुलते हैं?
सड़क के सामने। लेकिन जो सिन्धु घाटी सभ्यता थी इसके एक स्थल को छोड़कर जितने भी जो स्थल मिले हैं इसके जो मकान थे इनके दरवाजे पिछली गली की ओर खुलते थे। अब आप वही स्थल बताइए जिसके दरवाजे पिछली गली से ना खुलकर मुख्य सड़क की ओर खुलते हैं, तो वह कौन सा स्थल है? इसके ऑप्शन है कालीबंगा, हड़प्पा, लोथल या बनावली। तो कौन सा स्थल है वह? लोथल। जो लोथल है वह एकमात्र स्थल है कैसा? जहाँ से मकानों के दरवाजे पिछली गली से ना खुलकर मुख्य सड़क की ओर खुलते हैं, जैसे वर्तमान में भी देखने को मिलते हैं। अगला प्रश्न है, सुरकोटड़ा नामक स्थल स्थित है। तो सुरकोटड़ा जो स्थल है यह कहाँ पर है? कच्छ जिले में, सिंध प्रांत में, शाहीवाल में या मोंटगोमरी में? तो आप कमेंट कीजिए कि जो सुरकोटड़ा है यह कहाँ पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर क्या है? कच्छ जिले में। अब प्रश्न है कि जो कच्छ जिला है यह कहाँ पर है? तो यह गुजरात में है। अब जो सिंध प्रांत है यह कहाँ पर है? पाकिस्तान में है। और जो मोहनजोदड़ो और चन्हूदड़ो है यह भी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। और जो शाहीवाल और मोंटगोमरी है यह किस देश में है? तो यह भी पाकिस्तान में है। जो हड़प्पा स्थल है यह मोंटगोमरी जिले में ही है। और जो ये मोंटगोमरी जिला है इसे वर्तमान में साहीवाल के नाम से जाना जाता है। तो यह एक ही जगह के नाम है जो मोंटगोमरी और शाहीवाल, और कहाँ पर है? पाकिस्तान में। अगला प्रश्न है, सुरकोटड़ा की खोज किसने की? जो सुरकोटड़ा स्थल है गुजरात के कच्छ जिले में, इसकी खोज किसने की है? इसके ऑप्शन है जे पी जोशी ने, बीवी लाल थापर ने, फेयर सर्विस ने, दयाराम साहनी ने। तो इसका राइट आंसर क्या है? जे पी जोशी ने। अब ये तो इसका शॉर्ट नेम है जे पी जोशी, तो इनका जो पूरा नाम है यह क्या है? जगपति जोशी। तो जो जगपति जोशी है इन्होंने सुरकोटड़ा की खोज की थी। अब है बीवी लाल थापर। अब पहले बात है कि बीवी लाल का पूरा नाम क्या है, तो इनका पूरा नाम क्या है? ब्रजवासी लाल। अब इन्होंने सिन्धु घाटी सभ्यता में क्या योगदान दिया कि जो कालीबंगा स्थल था जो कालीबंगा स्थल था राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में, इसका उत्खनन कार्य करवाया था किसने? ब्रजवासी लाल। अब है फेयर सर्विस। तो फेयर सर्विस फेयर सर्विस कौन है? तो जो अलादीनो था, अभी हमने देखा कि जो अलादीनो था वह क्या था, यहाँ से किसके अवशेष मिले थे? बंदरगाह के। और कहाँ पर है ये अलादीनो? पाकिस्तान में। तो जो अलादीनो था इसकी खोज किसने की थी? फेयर सर्विस ने। अब है दयाराम साहनी। तो दयाराम साहनी ने किसकी खोज की? जो हड़प्पा नगर था इसकी खोज किसने की थी? दयाराम साहनी ने। और किसके नेतृत्व में की थी? जॉन मार्शल के नेतृत्व में। और जो ये हड़प्पा शहर है ये सिन्धु घाटी सभ्यता का प्रथम नगर है जिसकी सबसे पहले खोज की गई थी। अगला प्रश्न है, सुरकोटड़ा की खोज किस वर्ष की गई? जो सुरकोटड़ा स्थल है इसकी खोज किस वर्ष में की गई थी? इसके ऑप्शन है उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ साठ में या उन्नीस सौ छिहत्तर में। तो आप कमेंट कीजिए कि इसकी खोज कब की गई थी, जल्दी कमेंट करें। तो इसका राइट आंसर क्या है? उन्नीस सौ साठ में। किसने की थी? जे पी जोशी, जिनका पूरा नाम जगपति जोशी है। और इनका जो उत्खनन करवाया गया था, जो सुरकोटड़ा स्थल इसका उत्खनन करवाया गया था, यह भी जे पी जोशी के द्वारा ही करवाया गया था। और कब करवाया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर में। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा स्थल हड़प्पा सभ्यता के पतन को दर्शाता है? तो जो हड़प्पा सभ्यता है इसका पतन किस तरह से हुआ? कि इसका पतन बाढ़ आने से हुआ या किसी महामारी के से आने से हुआ या भूकंप आने से हुआ? तो जो हड़प्पा सभ्यता का पतन दर्शाता है यह कौन सा स्थल है जो इसके पतन से इसका जो पतन हुआ वह पता चलता है? इसके ऑप्शन है मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, सुरकोटड़ा या बनावली। तो इसका राइट आंसर क्या है? सुरकोटड़ा। जो सुरकोटड़ा स्थल है इससे हमें हड़प्पा सभ्यता के पतन का पता चलता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस स्थल से अग्निवेदिकाओं के अवशेष मिले हैं? तो जो हड़प्पा सभ्यता थी इसका जो कौन सा स्थल है जहाँ से अग्निवेदिकाओं के अवशेष मिले हैं?
तो बताइए आप कौन सा स्थल है? इसके ऑप्शन है सुरकोटड़ा, डेमाबाद, लोथल या मोहनजोदड़ो। तो इसका राइट आंसर क्या है? लोथल। अब जो लोथल है यहाँ से अग्निवेदिकाओं के अवशेष मिले हैं, यह प्रथम स्थल है। और इसका जो दूसरा स्थल है वह कौन सा है? कालीबंगा। जो कालीबंगा स्थल है यहाँ से सात अग्निवेदिकाओं के अवशेष मिले हैं। जो अग्निवेदिकाएं हैं इन्हें हम हवन कुंड के नाम से भी जान सकते हैं। तो प्रथम तो कौन सा हो गया? लोथल। और दूसरा कौन सा हो गया? कालीबंगा। अब जो तीसरा स्थल है वो कौन सा है? बनावली। जो बनावली स्थल है वहाँ से भी हमें कुछ अग्निवेदिकाओं के साक्ष्य मिले हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस स्थल से घोड़े की अस्थियां प्राप्त हुई है? तो कौन सा स्थल है जहाँ से घोड़े की अस्थियां प्राप्त हुई है और वो भी सर्वप्रथम? तो इसके विकल्प है सुरकोटड़ा, लोथल, बलूचिस्तान या कालीबंगा। तो जो घोड़े की अस्थियां प्राप्त हुई है कहाँ से हुई है? सुरकोटड़ा से। अब आपसे पूछा जाए कि घोड़े की टेराकोटा की मणिमूर्ति कहाँ से मिली है? तो जो घोड़े की टेराकोटा की मणिमूर्ति मिली है यह कहाँ से मिली है? लोथल से। और दूसरा प्रश्न कि घोड़े के दांत किस स्थल से मिले हैं? तो जो घोड़े के दांत मिले हैं वह किस स्थल से मिले हैं? बलूचिस्तान से। और बलूचिस्तान में किस जगह से? राना गुंडई से। तो जो घोड़े की अस्थियाँ मिली है यह तो मिली है सुरकोटड़ा से, और जो टेराकोटा की मण मूर्ति मिली है यह गुजरात के लोथल से, और जो घोड़े के दांत मिले हैं यह बलूचिस्तान के राणा गुंडई से। तो तीनों प्रश्न अलग अलग है, लेकिन किससे संबंधित है? घोड़े से। तो आप इन्हें जरूर याद कीजिए। अगला क्वेश्चन है, लोथल से प्राप्त पक्की ईंटों का विशाल आकार का घेरा मिला है जिसे किसने डॉकयार्ड की संज्ञा दी है? अब ये शब्द ही नहीं आ गया कि डॉकयार्ड किसे कहते हैं, तो बताइए आप डॉकयार्ड किसे कहते हैं, कमेंट कीजिए किसे कहते हैं डॉकयार्ड? जहाजों की गोदी को।
अब लोथल को, जो लोथल से प्राप्त पक्की ईंटों का विशाल आकार का घेरा मिला है, इसे किसने डॉकयार्ड की संज्ञा दी है? तो इसके ऑप्शन है जे पी जोशी ने, एस आर राव ने, दयाराम साहनी ने या मार्शल ने। तो इसकी संज्ञा किसने दी है? एस आर राव ने। जो लोथल है इस नगर की खोज भी एस आर राव ने ही की थी और इनका जो पूरा नाम है यह क्या था? सीनियर रंगनाथ राव। और जो ये डॉकयार्ड है या जहाज़ों की गोदी है, इसकी जो लंबाई और चौड़ाई है वह देखते कितनी है। इसकी लंबाई है दो सौ चौदह दो सौ चौदह मीटर तो इसकी लंबाई है और छत्तीस मीटर इसकी चौड़ाई है और तीन पॉइंट तीस मीटर इस, इसका जो गहरापन है या इसकी गहराई है। और जो ये जहाज़ों की गोदी या डॉकयार्ड है, इसे विश्व का प्राचीनतम ज्ञात जो गोदीवाड़ा था इसके नाम से जाना जाता है। और ये जो गोदीवाड़ा है यह क्या दर्शाता है कि जो सिंधु सभ्यता के लोग थे इनका विदेशों के साथ भी संबंध था या विदेशों में भी ये व्यापार किया करते थे। और यह गोदीवाड़ा हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ी मानव निर्मित रचना मानी जाती है। तो प्रश्न पूछ लिया जाए कि हड़प्पा सभ्यता की सबसे बड़ी मानव निर्मित संरचना कौन सी है, तो इसका उत्तर क्या होगा? गोदीवाड़ा, जो कहाँ पर है? लोथल, गुजरात में। अगला प्रश्न है, कालीबंगा की खोज किसने की थी? जो कालीबंगा है राजस्थान के हनुमानगढ़ में, इसकी खोज किसने की थी? इसके ऑप्शन है मार्शल ने, जे पी जोशी ने, बीवी लाल ने या अमलानंद घोष ने। तो कालीबंगा की खोज किसने की थी? अमलानंद घोष ने। कब की थी? उन्नीस सौ इक्यावन बावन में। और जो कालीबंगा है यह किस नदी के किनारे है? घग्गर नदी के किनारे। अगला प्रश्न है, हड़प्पा नगर का व्यापक उत्खनन किसने करवाया? अभी हमने देखा कि हड़प्पा नगर की खोज तो किसने की थी? दयाराम साहनी ने। अब यहाँ पे प्रश्न है कि हड़प्पा नगर का व्यापक उत्खनन, तो व्यापक उत्खनन किसने करवाया था? तो इसके ऑप्शन है माधव स्वरूप वत्स ने, व्हीलर ने, ए व बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या है? ए व बी दोनों। तो जो माधव स्वरूप वत्स है इन्होंने तो व्यापक उत्खनन करवाया था उन्नीस सौ छब्बीस में, और जो व्हीलर है इन्हें मोर्टिमर व्हीलर के नाम से जाना जाता है। इन्होंने कब करवाया था? उन्नीस सौ छियालीस में। तो प्रश्न पूछ लिया जाए कि हड़प्पा नगर की खोज तो किसने की थी? तो इसकी खोज तो की थी दयाराम साहनी ने, और कब की थी? उन्नीस सौ बीस इक्कीस में जॉन मार्शल के नेतृत्व में। और दूसरा प्रश्न है कि इसका व्यापक उत्खनन किसने करवाया था? तो व्यापक उत्खनन करवाया था माधव स्वरूप वत्स ने और मोर्टिमर व्हीलर ने। तो माधव स्वरूप वत्स ने तो करवाया था उन्नीस सौ छब्बीस में, और जो मोर्टिमर व्हीलर है इसने करवाया था उन्नीस सौ छियालीस में। तो एक प्रश्न से ही बहुत सारे प्रश्न बन गए हैं। अब इसका अगला प्रश्न है, दयाराम साहनी का संबंध किस जिले से था? तो जो दयाराम साहनी है इन्होंने हड़प्पा नगर की खोज की थी, तो इनका संबंध राजस्थान के किस जिले से माना जाता है? इसके ऑप्शन है जोधपुर, उदयपुर, गंगानगर या जयपुर। तो इसका राइट आंसर क्या है? जयपुर। जो पुरातात्विक विभाग था इनके निर्देशक भी रहे हैं कौन? दयाराम साहनी। अगला प्रश्न है, हड़प्पा से प्राप्त अवशेष मिले हैं। जो हड़प्पा नगर है इससे कौन कौन से अवशेष मिले हैं? गेहूं और जौ के दाने, पित्तल पर बना इक्का, ए व बी दोनों या वृद्ध स्नानागार। तो देखें, कमेंट कीजिए आप कौन कौन से स्थल मिले हैं यहाँ से। तो इसका राइट आंसर क्या है? ए व बी दोनों। तो जो हड़प्पा सभ्य नगर है यहाँ से गेहूं और जौ के दाने भी मिले हैं, जिससे क्या पता चलता है कि यहाँ पर मिश्रित फसल की जाती थी और पित्तल पर बना इक्का भी मिला है। तो इसका राइट आंसर है ए व बी दोनों। अब बात है कि जो वृद्ध स्नानागार है यह कहाँ से मिला है? तो यह कहाँ से मिला है? मोहन जोदड़ो से। और जो जॉन मार्शल है इन्होंने इसको तत्कालीन समय का सबसे बड़ा निर्माण स्थल कहा है। और जो डी डी कोसाम्बी है इन्होंने इसकी तुलना किससे की है? कमलताल से और पुष्कर से। अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त अवशेषों में शामिल है। तो मोहनजोदड़ो से कौन कौन से अवशेष मिले हैं? विशाल अन्नागार, कांसे की नृत्यरत नारी की मूर्ति, एक बौद्ध स्तूप या उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या है? उपयुक्त सभी। यहाँ से सभी प्रकार के स्थल मिले हैं। अब है विशाल स्नानागार, जो अन्नागार सॉरी, अब ये विशाल अन्नागार है, यह मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है।
प्रश्न पूछ लिया जाए कि मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत कौन सी है, तो कौन सी मानी जाती है? विशाल अन्नागार। अब इसकी जो लंबाई है यह पैंतालीस पॉइंट इकहत्तर मीटर लंबी है और जो चौड़ाई है पंद्रह पॉइंट तेईस मीटर है। आप इसे नोट कर लीजिए कि लंबाई तो कितनी है पैंतालीस पॉइंट इकहत्तर और चौड़ाई कितनी है पंद्रह पॉइंट तेईस। अब है हड़प्पा से प्राप्त अवशेषों में शामिल है एक अन्नागार, एक बर्तन पर मछुआरे का चित्र, मनुष्य के साथ शव के साथ बकरे के अवशेष या उपयुक्त सभी। तो हड़प्पा से कौन कौन से अवशेष मिले हैं? उपयुक्त सभी। अब अभी हमने देखा कि वृद्ध जो अन्नागार है यह कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो से। प्रश्न पूछ लिया जाए कि जो वृद्ध या विशाल जो अन्नागार है यह कहाँ से मिला है, तो इसका उत्तर तो क्या होगा? मोहनजोदड़ो। अब है कि छह छह पंक्तियों में निर्मित कुल बारह कक्षाओं वाला अन्नागार कहाँ से मिला है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? हड़प्पा। दोनों में डिफरेंट है, आप इस डिफरेंट को पहचानिए कि जो विशाल अन्नागार है यह तो कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो से। और जो छह छह पंक्तियों में निर्मित कुल बारह कक्षाओं या बारह कमरों वाला जो अन्नागार है यह कहाँ से मिला है? हड़प्पा से। अगला प्रश्न है, कब्र में बारह कांस्य के दर्पण किस स्थल से मिले हैं? तो आप बताइए कि कब्र में बारह कांस्य के दर्पण मिले हैं, कहाँ से मिले हैं? मोहनजोदड़ो से, हड़प्पा से, कालीबंगा से या लोथल से? तो कहाँ से मिले हैं? हड़प्पा से। अब जो ये हड़प्पा है यहाँ से एक कब्रिस्तान प्राप्त हुआ है जिसे आर सैंतीस का नाम दिया गया है। अब इससे भी दो प्रश्न बनते हैं कि कौन से कब्रिस्तान को या कहाँ से प्राप्त कब्रिस्तान को आर से तीन सौ या सैंतीस नाम दिया गया है, तो किसको दिया गया है? हड़प्पा से प्राप्त कब्रिस्तान को। अब है कि सैंतीस कब्रें कहाँ से मिली है? दोनों में सैंतीस सैंतीस है। जो सैंतीस कब्रिस्तान मिला है या जिस कब्रिस्तान को आर सैंतीस नाम दिया गया है यह तो हड़प्पा से मिला है, और जो सैंतीस कब्रें मिली है यह कहाँ से मिली है? कालीबंगा से। अब जो ये सैंतीस कब्रें मिली थी यहाँ से एक छः वर्ष के बालक की खोपड़ी मिली है जिसमें विश्व में प्रथम शल्य चिकित्सा की जानकारी मिलती है। किसकी जानकारी मिलती है? शल्य चिकित्सा की।
अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त विशाल अन्नागार इमारत मानी जाती है। जो मोहनजोदड़ो से प्राप्त सबसे बड़ी जो इमारत है कौन सी है? विशाल अन्नागार। इसकी जो लंबाई चौड़ाई मानी जाती है कितनी मानी जाती है? अभी पहले मैंने बताया, आप कमेंट कीजिए कि इसका सही आंसर क्या है। पैंतालीस पॉइंट इकहत्तर मीटर लंबी और पंद्रह पॉइंट तेईस मीटर चौड़ी, पंद्रह मीटर चौड़ी और इकहत्तर मीटर लंबी, चालीस मीटर लंबी और दस मीटर चौड़ी, तीस मीटर लंबी और ग्यारह पॉइंट इक्कीस मीटर चौड़ी। तो इसका राइट आंसर क्या है? थोड़ी देर पहले मैंने बताया था आपको, पैंतालीस पॉइंट इकहत्तर मीटर लंबी और पंद्रह पॉइंट तेईस मीटर चौड़ी। और ये सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है कहाँ की? मोहनजोदड़ो की। अगला प्रश्न है, निम्न में से हड़प्पा से प्राप्त अवशेषों में शामिल है। तो कौन सा जो हड़प्पा से प्राप्त हुआ है? कांसा गलाने के पात्र, तरबूज के बीज, ए व बी दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो कांसा गलाने का पात्र भी हड़प्पा से प्राप्त हुआ है और जो तरबूज के बीज है यह भी हड़प्पा से मिले हैं, जिससे क्या पता चलता है कि जो सिन्धु घाटी सभ्यता के लोग थे वह भी तरबूज की खेती करते थे। जो सिन्धु घाटी सभ्यता है यहाँ से कुल नौ फसलों के साक्ष्य मिले हैं। अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो की खोज सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने की? तो मोहनजोदड़ो की सबसे पहले खोज किसने की थी? दयाराम साहनी ने, राखलदास बनर्जी ने, एन जी मजूमदार ने या मार्शल ने? तो किसने की थी इसकी सबसे पहले खोज? राखलदास बनर्जी ने। और कब की थी? उन्नीस सौ बाईस में। और ये कहाँ पर है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत में लरकाना जिले में। और किस नदी के किनारे? सिंधु नदी के किनारे। अब इसका अंतिम प्रश्न है, वह स्थल जिसका सात बार उत्थान एवं सात बार पतन हुआ है। तो बताइए आपकी वह कौन सा स्थल है? सिन्धु घाटी सभ्यता का वह एकमात्र स्थल जिसका सात बार उत्थान व सात बार पतन माना जाता है, तो कौन सा है वह? इसके ऑप्शन है हड़प्पा, कालीबंगा, बनावली या मोहनजोदड़ो। तो इसका राइट आंसर क्या है? मोहनजोदड़ो। जब मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया गया था तो इसमें सात प्रकार की परतें मिली है, जिससे क्या पता चलता है कि इसका सात बार उत्थान हुआ है और सात बार पतन हुआ है। तो दोस्तों आज हमने सिन्धु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण तीस प्रश्नों का अध्ययन किया है। यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप ज़रूर देखिए और इन्हें नोट भी करिए। और अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।